प्रश्नावली चार दशमलव एक पार्ट टू। पार्ट वन में हमने प्रश्न संख्या एक से छः तक हल किया था। अब पार्ट टू में हम प्रश्न संख्या सात, आठ एवं नौ को हल करेंगे। तो हम प्रश्न संख्या सात को देखते हैं। यदि दो का घात n इंटू दो का घात छः बटे दो का घात माइनस तीन बराबर दो का घात अट्ठारह है तो n का मान ज्ञात कीजिए। आइए इसे हल करते हैं। तो सबसे पहले प्रश्न को लिख रहे हैं, दो का घात n इंटू दो का घात छ बटा दो का घात माइनस तीन बराबर दो का घात अट्ठारह। या ये ऊपर अंश में देख रहे हैं कि यहाँ आधार दो है, यहाँ भी आधार दो है और ये गुना है। तो ऐसी स्थिति में हमारा ये नियम, पहला जो नियम है वो अप्लाई होगा, अर्थात इसके घात जुटेंगे। तो ये हो जाएगा दो का घात n प्लस छ और बटा में है दो का घात माइनस तीन, यानी हर में है, इसकल टू दो का घात अट्ठारह। या अब हम देख रहे हैं कि ये भाग बटा है अर्थात भाग है, तो यहाँ ये नियम दो अप्लाई होगा भाग वाला, जिसमें घात घटता है। तो आइए हम इसको ऐसे लिखते हैं, दो का घात n प्लस छ और माइनस और ये माइनस तीन बराबर दो का घात अट्ठारह, या दो का घात n प्लस छ और ये ब्रैकेट हटाएंगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो ये तीन बराबर दो का घात आठ अट्ठारह सॉरी। तो ये हो गया दो का घात n प्लस नाइन और बराबर दो का घात अट्ठारह। हम देख रहे हैं कि ये बराबर का चिन्ह है, अर्थात बायां पक्ष और दायां पक्ष दोनों बराबर है, और इधर देख रहे हैं कि दोनों का आधार भी बराबर है, तो इसका अर्थ यह है कि दोनों का घात भी बराबर होगा।
Implies that n plus nine is equal to eighteen implies n is equal to eighteen minus nine is equal to nine, अर्थात हमारा नौ का मान, सॉरी n का मान नौ आ गया है। प्रश्न संख्या आठ, निम्न में x का मान ज्ञात कीजिए। तो मैं इसका पहला प्रश्न ले रहा हूं। प्रश्न संख्या आठ, पहला प्रश्न, चार बटा नौ और इसका घात है x घटाओ सात बराबर दो बटा तीन, इसका घात है दो। तो आइए इसे हल करते हैं। तो इस चार बटा नौ को हम इस तरह से भी लिख सकते हैं, दो बटा तीन का वर्ग, तो ये अगर वर्ग करेंगे तो फिर चार बटा नौ आ जाएगा और इसके ऊपर हमारा घात हो जाएगा x minus सात और ये बराबर दो बटा तीन का घात दो। अब हम देख रहे हैं कि ये घात का घात है, अर्थात ये तीसरा नियम लागू हो रहा है। तो ये हो जाएगा हमारा दो बटा तीन और ये गुना हो जाएगा दो से, तो दो गुना x minus सात बराबर दाहिने तरफ है दो बटा तीन का घात दो। अब ये दो बटा तीन और इसका जो घात है ये गुना हो रहा है, दो से गुना होगा, दो से x होगा दो एक्स और माइनस चौदह बराबर दो बटे तीन का घात दो। यहां हम देख रहे हैं कि बराबर का चिन्ह है, अर्थात बायां पक्ष और दायां पक्ष दोनों बराबर है। और यहां हम देख रहे हैं कि आधार भी दोनों एक ही है, दो बटा तीन यहां भी है, दो बटा तीन यहां भी है। इसका अर्थ यह है कि इसका घात बराबर होना चाहिए। Implies that 2x minus fourteen is equal to two implies that 2x is equal to two plus fourteen Implies two x equal to sixteen, अर्थात x बराबर ये सोलह बटा दो, तो ये आ गया आठ, तो x का मान आठ आ गया। ठीक इसी तरह से हम प्रश्न संख्या इसका दो, तीन और चार को हल करेंगे। तो यहाँ हम देख रहे हैं कि आठ है, तो आठ को हम दो का घात तीन लिख के और फिर उस तरह से करेंगे जैसे यहाँ पर किए थे। प्रश्न संख्या नौ, यदि a बराबर माइनस एक और b बराबर दो है तो निम्न के मान ज्ञात कीजिए। यह चार प्रश्न है, तो मैं पहला प्रश्न ले रहा हूं। प्रश्न संख्या नौ का पहला, a का घात है b प्लस b का घात है a। आइए इसके मान हम बैठाते हैं। यहां दिया हुआ है a बराबर माइनस वन, तो a का जगह हम माइनस वन लिख रहे हैं, माइनस वन, और इसका घात है b यानी दो, और b का मान है दो और इसका घात है a अर्थात माइनस वन। तो हम जान रहे हैं कि माइनस वन को अगर हम दो बार गुना करते हैं, minus one into minus one, तो ये क्या होता है, एक, आ, एक गुना एक तो एक हो गया, और ये माइनस दो बार है चूंकि, इसलिए ये प्लस हो गया, यानी इसका minus one into minus one एक हो गया, तो ये होगा हो गया इसका मान हमारा एक। अब दो का घात माइनस वन, तो ये वाले हम सातवें नियम पर आते हैं, तो ये हो जाएगा एक बटा दो। अब हम क्या करेंगे कि इसका हर समान करेंगे, तो इसके लिए हम इसे, ये भिन्न का जोड़ है इसलिए इसमें भिन्न के जोड़ में हम क्या करते हैं, हर को समान करते हैं। तो यहाँ हर दो है तो यहाँ भी हमें दो करना होगा, तो इसके लिए हम आ, हर में दो से गुना करेंगे और अंश में भी दो से गुना करेंगे, प्लस एक बटा दो। तो ये हो गया दो बटा दो और ये प्लस एक बटा दो। लॉसा हमारा कितना आया, दो, और यहाँ दो जोड़ एक अर्थात तीन बटा दो। तो ये हमारा मान आ गया। ठीक इसी तरह से मान बैठा के हम आ, दूसरा, तीसरा और चौथा भी हल करेंगे।